तो समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी ये यूपी पीसीएस द्वारा ये परीक्षा ली जाती है और इसका एग्ज़ाम बिल्कुल नज़दीक है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि परीक्षा के अंतिम समय में मैं आप सभी के साथ ज़रूर रहता हूँ, तो मैं आप सभी के साथ आ चुका हूँ। दस दिन जो आपके होंगे आने वाले, इस दस दिन में पूरे पाठ्यक्रम का मास्टर रिवीजन करवाने को लेकर के मैं आपका कंप्लीट मास्टर रिवीजन करवाऊंगा समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा को लेकर के। देखिए, परीक्षा का जो ये अंतिम समय होता है, इस समय में एक तो आपके ऊपर दबाव भी होता है, तनाव भी होता है, लेकिन एक बेनिफिट और होता है कि आपकी कार्य क्षमता बढ़ जाती है। ये दबाव और प्रेशर आपकी कार्य क्षमता को बढ़ा देता है। इसीलिए मैंने ये टेन डेज़ का मास्टर रिवीजन प्रोग्राम प्रारंभ किया है कि आप सभी की परीक्षा के दस दिनों पहले ही मैं आपका मास्टर रिवीजन करा दूंगा पूरे पाठ्यक्रम का। इससे दो चीज़ें होंगी, एक तो आपको जो विषयगत पूरी जानकारी है आप कम समय में रिवाइज़ कर पाएंगे। दूसरी चीज़ ये है कि आप सभी इन दस दिनों में एक बड़े स्तर का आपका रिवीजन होने के साथ साथ आपके आत्मविश्वास में वृद्धि हो पाएगी। आमतौर पे जो भी परीक्षाएं होती हैं इसमें जो प्रतियोगी छात्र बैठते हैं, अभ्यर्थी बैठते हैं, आप पाएंगे कि बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो आपसे सीनियर भी होते हैं, है ना, और बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं, एक पूरी वैरायटी है, अलग-अलग हैं कि कुछ बच्चे जो होते हैं जो अभी तैयारी प्रारंभ करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो पिछले कई वर्षों से तैयारी कर रहे होते हैं। लेकिन जो सिलेक्शन में जो कमी रह जाती है, जो चयन नहीं हो पाता है, उसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण आपके कॉन्फिडेंस का होता है। यदि आपका कॉन्फिडेंस ख़राब होगा तो आपकी अच्छी खासी तैयारी भी परीक्षा वाले दिन परफॉर्मेंस में नहीं आ पाएगी। तो ये जो मास्टर रिवीजन प्रोग्राम है, इसके पीछे का एक बहुत बड़ा मोटिव है कि कम टाइम में पूरा रिवीजन कंप्लीट करवा के आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट कर देना, ताकि आप एग्ज़ाम पे बेहतर कर पाएँ। अब देखो, ये लाभकारी उन्हीं बच्चों के लिए रहेगा जो बच्चे इसे पूरा कर पाएंगे टास्क, उन्हीं के लिए लाभकारी रहेगा। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग आज पहले दिन से एनर्जेटिक हो जाएं, कुछ एक दो दिन के, चार दिन के टारगेट कर लें, फिर पूरे कंप्लीट ना कर पाएँ, है ना। तो आपका जितना भी पाठ्यक्रम है समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का, R O A R O exam का, ये पूरा पाठ्यक्रम पहले मैं एक बार आपको बताऊंगा और इसके बाद इस पाठ्यक्रम को ही फिर आप लोगों को मैं टारगेट में दूंगा। टारगेट डेली का होगा, पर डे मुझे आप सभी के आठ से दस घंटे चाहिए होंगे, तब आप टारगेट पूरा कर पाएंगे। इससे ज़्यादा भी यदि आप दे सकते हो तो बेहतर है, क्योंकि मैंने शुरुआत में ही बोला कि इस समय आपके मस्तिष्क की कार्य क्षमता बढ़ जाती है जैसे जैसे परीक्षा नज़दीक आती है। अब देखिए, पहले एक बार पाठ्यक्रम देखेंगे, तभी आप जो है इस पाठ्यक्रम के आधार पे ही मैं आपका आगे का जो है प्रारंभ करूंगा, जो भी आपका कंटेंट होगा। देखिए पाठ्यक्रम क्या है एक बार देख लेते हैं, इसी के हिसाब से रिवीजन करेंगे। सामान्य विज्ञान का एक वेटेज रहा है यूपी पीसीएस एग्जाम में। देखो, सबसे पहले दो प्रश्न पत्र होंगे प्रारंभिक परीक्षा में।
R O A R O, U P R O A R O exam में दो पेपर होंगे आपके, ठीक है। जो प्रारंभिक परीक्षा है दो पेपर होंगे। पहला समान अध्ययन का है, इसमें 140 प्रश्न आते हैं आपके और पूर्णांक भी इसका 40 का, 140 का होता है, यानी कि एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होता है, तो 140 नंबर का तो ये पेपर हो गया आपका समान अध्ययन का, जिसमें विभिन्न विषय समान अध्ययन के सम्मिलित है। क्या-क्या है अभी बता देते हैं। दूसरा आपका पेपर होता है समान हिंदी का, बहुत योगदान है इसका, क्योंकि ये 60 क्वेश्चन आते हैं और 60 नंबर के आते हैं, ठीक है। तो टोटल 200 का होता है ये आपका, ठीक है। 140 प्लस 60 आपका 200 का पूरा पेपर है, ठीक है, ध्यान रखना है। अब इसमें जो प्रथम प्रश्न पत्र है <clears throat> 140 नंबर पे क्या-क्या पूछा जाएगा आपसे, सामान्य विज्ञान जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों टॉपिक होंगे। भारत का इतिहास का टॉपिक है जिसमें प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन इसी के साथ सम्मिलित हो जाता है। तो भारत का इतिहास एक बड़ा वेटेज है, एक सब्जेक्ट आपका हो गया, पहला सब्जेक्ट आपका सामान्य विज्ञान, दूसरा भारत का इतिहास, तीसरा भारतीय राज्य व्यवस्था, चौथा अर्थव्यवस्था, ठीक है। संस्कृति कल्चर का भी टॉपिक है, तो कल्चर का टॉपिक इतिहास के साथ ही जुड़ जाएगा। इसके बाद एग्रीकल्चर, वाणिज्य और व्यापार, ये आपका इकोनॉमी के साथ ही हम जोड़ देंगे एग्रीकल्चर, व्यापार और, अ, वाणिज्य और व्यापार को। जनसंख्या, सेंसस से जुड़ा हुआ टॉपिक, तो ये आपका हो गया टॉपिक नंबर 5। पर्यावरण और नगरीकरण टॉपिक नंबर 6, ठीक है। भारतीय परिप्रेक्ष्य में पर्यावरण और नगरीकरण से क्वेश्चन आएंगे। विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल, ये आपका हो गया टॉपिक नंबर, अ, 6 के बाद 7, ठीक है। ये पूरा आएगा प्राकृतिक संसाधन, ये सारी चीजें। इसके बाद राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम टॉपिक नंबर 8, ठीक है। इसके बाद आपकी मेंटल एबिलिटी यानी कि मैथ वगैरह से, मैथ और रीजनिंग, ये आमतौर पर रीजनिंग के क्वेश्चन ज़्यादा रहते हैं, तो ये 9 नंबर का है आपका सामान्य बौद्धिक क्षमता। फिर उत्तर प्रदेश राज्य विशेष, तो ये आपका 10 नंबर का टॉपिक है, है ना। उद्योग, व्यापार, रहन सहन, सामाजिक प्रथाओं के जुड़ी हुई विशिष्ट जानकारी। ओवरऑल पूरा वही सारी चीज़ें हैं जो आईएएस में पूछी जाती हैं। स्तर अलग है, देखो आईएएस और यूपीपीसीएस का जो सिलेबस है आपका, देखा जाए सब्जेक्ट और टॉपिक में कोई अंतर नहीं होगा। इतिहास यहाँ भी पूछा जा रहा है, राज्य व्यवस्था यहाँ भी, लेकिन स्तर में अंतर होता है, क्वेश्चन पूछने की प्रकृति में अंतर होता है। One liner factual data UPPCS में ज़्यादा पूछा जाता है। तो जितने बच्चे हमारे साथ Online Batch में जुड़े थे, RO ARO के क्रैश कोर्स में जुड़े थे, या फिर आप RO ARO हमारे किसी भी फाउंडेशन बैच में जुड़े हुए थे, जिस भी बैच में आप जुड़े रहे हो, हमने आपके सिलेबस को कम्प्लीटली पूरा कंप्लीट कराया है। RO ARO में एक आपका यूपीपीसीएस के द्वारा लिया जा रहा है, दूसरा आपका हाई कोर्ट के द्वारा भी लिया जा रहा है, उसका भी पाठ्यक्रम में इंग्लिश और ऐड हो जाता है बस, ठीक है। बाकी ओवरऑल सारे यही टॉपिक रहते हैं आपके, इंग्लिश का टॉपिक वहाँ पे और ऐड हो जाता है। तो अब जो है इसको लेकर के मैं 10 डेज का प्रोग्राम लेकर के चल रहा हूँ आप लोगों के साथ। यही सिलेबस पूरा आपका मुझे कंप्लीट करवाना है।
पूरा सिलेबस में रिवाइज कराऊंगा। देखो हिंदी में छह टॉपिक हैं, विलोम शब्द पूछे जाएंगे, वाक्य और वर्तनी शुद्धि, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तद्भव तत्सम, विशेष और विशेषण और पर्यायवाची शब्द। इसका भी हम क्या करेंगे, क्विक रिवीजन करेंगे, क्विक रिवीजन इसके लिए भी रहेगा। तो सबको सम्मिलित करते हुए, पूरे पाठ्यक्रम को सम्मिलित करते हुए टेन डेज में हिंदी प्लस जीएस सारा कुछ कंप्लीट होगा, सारा कुछ कंप्लीट होगा, ठीक है। सारा कुछ आपका कवर करवाया जाएगा, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, इसमें कुछ भी नहीं बचेगा आपका, सब कुछ कवर होगा, हर एक टॉपिक को कवर करवाया जाएगा इत्मीनान से, और ये डेली के टारगेट वीडियो से आपका हो जाएगा। साथ ही आज़ाद यूपी पीसीएस एकेडमी का जो हमारा डेडिकेटेड चैनल है उत्तर प्रदेश राज्य के छात्रों के लिए, वहाँ पर हिंदी के प्रतिदिन वीडियो आप लोगों को पब्लिश होंगे, प्रतिदिन के स्तर पे वीडियो आपको भेजे जाएंगे हिंदी के, ठीक है। हिंदी आपकी कंप्लीट जो भी टॉपिक है वो, और कुछ पीडीएफ भी अवेलेबल कराई जाएंगी एप्लीकेशंस में, और उसके लिए मैं आपको जानकारी दे दूंगा कहाँ पे टेलीग्राम में भी अवेलेबल करा दी जाएगी, जो कि वोकेबलरी से जुड़े हुए टॉपिक है ना आपके, है ना, वेबसाइट है वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। तो पीडीएफ वगैरह मैं आपको डेली टारगेट में बता दूंगा कहाँ पे क्या है, ठीक है, ये चर्चा हो जाएगी। तो विलोम शब्द आपके हो गए, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तद्भव तत्सम, विशेष विशेषण, पर्यायवाची शब्द, ये सारे जो छह टॉपिक हैं टेन टेन मार्क्स के हैं, वोकेबलरी वाला है, ये बिल्कुल रटंत है, आपको रटना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इसको लेकर के भी हम पूरा कार्य आप लोग का करवा देंगे। आज से ही प्रारंभ होगा टारगेट, आज से ही टारगेट आपका प्रारंभ होगा। प्रतिदिन शाम को छः बजे आपको अगले दिन का टारगेट मिल जाएगा। तो आज से कल का टारगेट आपको मिलेगा, उसे पूरा करेंगे। सब्जेक्ट वाइज उठाऊंगा, पहले मैं सारे सब्जेक्ट वाइज उठाऊंगा। पहले दिन से ही आपका थोड़ा सा मुझे, मैंने आपको बोल दिया दस से बारह घंटे चाहिए ही होंगे उनको लेकर, बाकी आप जो भी पढ़ रहे हैं पढ़िए, दस से बारह घंटे मुझे दीजिए, मैं टेन डेज़ में आपका इतना कुछ करा दूंगा जितना आप पूरे दो साल तीन साल में नहीं पढ़ पाए थे होंगे, ठीक है। इसके लिए मैं Azad IAS Academy की मदद लूँगा, वहाँ से जो भी आप लोगों के लिए मैं एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर रहा हूँ, उस प्लेलिस्ट का मैंने नाम दिया है, ये प्लेलिस्ट आपकी आज़ाद यूपी पीसीएस एकेडमी के चैनल पे होगी। प्लेलिस्ट कहाँ होगी? आज़ाद यूपी पीसीएस एकेडमी के चैनल पे होगी। प्लेलिस्ट का नाम होगा master revision playlist. R O A R O exam के लिए मास्टर रिवीजन प्लेलिस्ट बनाई जाएगी। एक बार चलो देख लेते हैं कहाँ पे ये प्लेलिस्ट है, ठीक है। एक बार इस प्लेलिस्ट को हम लोग देख लेते हैं कहाँ पे प्लेलिस्ट है और किस तरीके से इस पे हम काम करेंगे। तो डेली टारगेट होगा जिसमें मैं आपको ये बता के जाऊंगा कि आपको कहाँ से कितना पढ़ना है, ठीक है, कहाँ से आपको कितना पढ़ना है, ये मैं आप लोगों को डिस्कस करके जाऊंगा, ठीक है। ये हमारी चर्चा पर चर्चा हो जाएगी। चलिए एक बार देख लेते हैं कहाँ पे हमारा पूरा का पूरा कंटेंट है। क्रोम ब्राउज़र पे आप जाइएगा सभी लोग, क्रोम ब्राउज़र पे जा कर के यहाँ पे हम सर्च करेंगे यूट्यूब, ठीक है, यूट्यूब सर्च करेंगे और यूट्यूब पे जाएंगे। जितने बच्चे हैं संस्थान के सभी लोग साथ में, जो क्रैश कोर्स के बच्चे हैं सभी लोग, विश्वास करिए आपके लिए मैंने बेहतर काम किया है, ठीक है। और यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। आप कभी भी यूट्यूब पे सर्च करिए यूनिट ऑफ आज़ाद ग्रुप, तो आपको हमारे सारे चैनल मिल जाते हैं। वैसे यहाँ पे स्पेसिफिक भी आप सर्च करिएगा Azad UP PCS academy, Azad IAS academy का ही प्लेटफॉर्म है ये, Azad UP PCS academy, PSC academy, ये सर्च करेंगे। यहाँ पे प्लेलिस्ट मैंने बना दी है आप लोगों की और आज से टारगेट मिल जाएगा। इसको सर्च करते ही सबसे ऊपर प्ले आपका आ जाएगा Azad UP PCS academy unit of Azad group. अभी लगभग इसमें इकतीस हज़ार बच्चे हैं। अब जिम्मेदारी आप लोगों की है कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे लेकर के आप आइए। उत्तर प्रदेश के सभी छात्रों के पास ये चैनल होना चाहिए। प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पे हम जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। रेगुलर वीडियो यहाँ पे पब्लिश हो रहे हैं आप लोगों की तैयारी को लेकर के। साथ ही प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो यहाँ पे मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है आप लोगों के लिए। ये रही RO ARO के बच्चों के लिए बहत्तर वीडियो इस पे अभी लगे हैं। अभी इसको और अपडेट कर रहे हैं, अपग्रेड कर रहे हैं। देखो सबसे पहला वीडियो सिलेबस का ही लगा हुआ है आपका, जो आपका सिलेबस होना चाहिए। तो सिलेबस का समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का सिलेबस का वीडियो लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। आ, सिलेबस का वीडियो लगा हुआ है, आप ये देख सकते हैं, ये है आपका सिलेबस का वीडियो पूरा, ठीक है। तो यहाँ पे कंप्लीट सिलेबस मैंने डिस्कस कर रखा है RO ARO का। लेकिन अब जो आपको टारगेट दूंगा मैं इसी प्लेलिस्ट से दूंगा। इसी प्लेलिस्ट पे मैं अपने वो वीडियो सारे मैंने लगा दिए हैं। देखिए हिस्ट्री के पूरे वीडियो हैं, ये आपका हिंदी का भी रिवीजन वीडियो आ चुका है यहाँ पे, पॉलिटी हो गया, करंट अफेयर्स हो गया आपका पूरा, ठीक है, इस ज्योग्राफी हो गया, ठीक है, जो भी आपके इन्वायरमेंट के टॉपिक हो गए, इकोनॉमी के टॉपिक हो गए, सारे टॉपिक हमने यहाँ पे कवर किए हैं। तो अब आप लोग पूरी तरीके से तैयार हो जाइए। पूरे उत्तर प्रदेश के उन छात्रों को सूचित कर दीजिए जो RO ARO का एग्ज़ाम दे रहे हैं, जा रहे हैं। दस दिनों में पूरे पाठ्यक्रम का कंप्लीट रिवीजन करेंगे हम साथ में मिल करके। मैं आप सभी को पूरा कंप्लीट गाइड करूंगा, बताऊंगा आपको क्या करना है, कितना देखना है, बस उसको आपको फॉलो करते रहना है। आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा समय से। जो काम आप वर्षों में नहीं कर पाएंगे वो मैं आपको दस दिन में करके दे दूंगा। ये मेरी प्रतिबद्धता है, मैं इसको पूरा कर रहा हूँ। आपकी प्रतिबद्धता ये है कि जितना बता के जाऊँ उसे फॉलो करना है। सबको समझ में आएगा, आसान भाषा में समझ में आएगा। जो टॉपिक, जो सिलेबस बहुत कठिन है वो भी आपको आसान लगेंगे। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है और इस रिस्पॉन्सिबिलिटी का पूरी तरीके से निर्वहन किया जाएगा, ठीक है। तो शाम को छः बजे आपको टारगेट वीडियो आ जाएगा, उस टारगेट वीडियो को आप सभी ज़रूर देख लीजिएगा, उसी टारगेट वीडियो को फॉलो करिएगा और उसी टारगेट वीडियो के माध्यम से अपनी तैयारी प्रारंभ कर दीजिएगा, ठीक है। तो प्रारंभ करिए आज से मेरे साथ जितने बच्चे समीक्षा अधिकारी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही जो है जो डिस्क्रिप्शन होगा वहाँ पर भी प्लेलिस्ट के लिंक मैं अवेलेबल कराने का प्रयास कर दूंगा कि डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाए। बाकी overall Azad UP PCS academy channel को ज़रूर सर्च करिए आप लोग, और वहाँ पर प्लेलिस्ट आपको अवेलेबल होगी और वहाँ पे target video, play target video भी जितने होंगे सारे Azad UP PCS academy पर ही ये पब्लिश किए जाएंगे। डेली वाइज डेली शाम को छः बजे तक टारगेट आ जाएगा। थोड़ा सा लेट भी हो जाता है तो इत्मीनान रखिएगा, टारगेट वीडियो आएगा ही आएगा। मैं अपने थोड़ा सा कई बार होता है कि अपलोड नहीं हो पाता, पब्लिश नहीं हो पाता, तो मैं जितना भी होगा समय से आपको उपलब्ध कराने का काम करूंगा। तो ये मेरा काम रहेगा, आपका काम रहेगा पूरा करना, ठीक है। तो जितने बच्चे समीक्षा अधिकारी देने के जा रहे हैं, डरना नहीं है, ये एग्ज़ाम आपके लिए सबसे अच्छा होगा। इन दस दिनों में ही सब कुछ कर लेंगे जितना इस एग्ज़ाम की रिक्वायरमेंट है। बिल्कुल भी परेशान होकर के नहीं जाना। करंट अफेयर्स भी बिल्कुल आपकी करवा के ही आपको भेजेंगे, कुछ भी नहीं बचेगा आपका। जो बेसिक है, जो फंडामेंटल है, जो एग्जाम में पूछा जाएगा। अभी यूपी पीसीएस का एग्जाम आया था, लगभग एक सौ चालीस से ज़्यादा क्वेश्चन आपके संस्थान में पढ़ाए हुए टॉपिक से आए थे। तो यदि बस अब आपकी जिम्मेदारी ये होनी चाहिए कि आप फॉलो करिए, ठीक है। मैं आपको जो टारगेट दूंगा, हिंदी में एक बुक बताऊंगा, हिंदी की बुक का जो है सेल्फ स्टडी का, उसमें कुछ आपको दे के जाऊंगा टारगेट कि इतना आपको पढ़ना है हिंदी के बुक का, और बाकी सब मैं जीएस का इतना कराऊंगा। हिंदी में बुक बताऊंगा और हिंदी का भी हम रिवीजन करा देंगे, बस इनफ है। इतना फॉलो कर लेंगे, निश्चिंत होकर के एग्जाम देंगे, कोई भी पीटी नहीं रोक पाएगा आपका, इतना मेरा प्रॉमिस है, ठीक। ये वादा पूरा पक्का करके जा रहा हूँ, और जब समीक्षा अधिकारी का पेपर होगा दे करके आप उठेंगे तो आप पाएंगे कि जो आपको पढ़ाया गया उससे बाहर कुछ नहीं है, ठीक। चलिए फिर मिलते हैं टारगेट वीडियो पे। रेगुलर आपको टारगेट वीडियो पे मैं कंटिन्यू।